Saar Success में आप सभी लोगों का स्वागत है। अगर आप NTA NET Political Science की तैयारी कर रहे हो या फिर upsc और स्टेट सिविल सर्विसेज में आप Political Science को एज एन ऑप्शनल पढ़ रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आप पढ़ेंगे Samuel P Huntington के बारे में, इनके द्वारा लिखे गए की वर्क्स के बारे में और इनके द्वारा दी गई की थ्योरीज के बारे में, और लास्ट में आप पढ़ेंगे democratization के बारे में, जो कि इनकी एक महत्वपूर्ण और हिस्टोरिकल थ्योरी मानी जाती है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Saar Success को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। तो सबसे पहले हम इनकी लाइफ एंड बायोग्राफी को अच्छे से पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं। इनका पूरा नाम था सैमुअल फिलिप्स Huntington. इनका जन्म 1927 को हुआ और इनकी डेथ 2008 को हुई। और ये अमेरिका के बहुत बड़े पॉलिटिकल साइंटिस्ट रहे हैं, एकेडमिशियन रहे हैं और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोमिनेंट प्रोफेसर रहे हैं। और ये जाने जाते हैं clash of civilization के लिए, जिसको हम बाद में अच्छे से पढ़ेंगे। वैसे तो Political Science में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है, लेकिन थ्री फील्ड्स में मुख्यतः बहुत बड़ा योगदान रहा है, जैसे military politics, strategy and civil military relations, US and comparative politics and politics in less developed societies. इन्होंने 1991 में एक महत्वपूर्ण राइटिंग लिखी जिसका नाम है the third wave democratization in the late twenty century. और इस थ्योरी में इन्होंने एक टर्म को गढ़ा जिसका नाम है वेव्स ऑफ democratization, जिसमें इन्होंने लोकतंत्र की तीन लहरों की बात की, जिसमें पहली लहर 1828, दूसरी 1943 और तीसरी 1972 के बाद शुरू हुई। साथ में इन्होंने ये भी कहा कि political participation and political institutionalisation साथ में होना चाहिए, अर्थात पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशनलाइजेशन पिछड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो फिर डेवलपिंग कंट्रीज़ में क्या होता है कि गैप उत्पन्न हो जाता है, जिसको इन्होंने gap hypothesis कहा है। और इसी gap hypothesis की वजह से फिर political decay होता है, यानी कि राजनीतिक ह्रास होता है। अब हम बात कर लेते हैं इनकी इंपॉर्टेंट राइटिंग्स की। पहली the soldier and the state, दूसरी कंजर्वेटिज्म एज एन आइडियोलॉजी, अगली है द कॉमन डिफेंस, एक अगली है changing patterns of military politics, अगली है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है political order in changing societies, अगली है जो कि और भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्राइसिस ऑफ डेमोक्रेसी, और अगली एक है नो इजी चॉइस, और next is American politics the promise of democracy.
और इनकी इंपॉर्टेंट और रही है the third wave democratization in the late twentieth century, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में इन्होंने लिखी और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगली इंपॉर्टेंट राइटिंग है political development and political decay, जो कि इन्होंने उन्नीस सौ तिरानवे में लिखी। अगली है the clash of civilization the remaking of world order 1996, और ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगली है world 2000 conflict chaos and civilization Canadian strategic forecast, और अगली है कल्चर मैटर्स 2000 में लिखी, और अगली है मैनी ग्लोबलाइजेशन जो कि 2004 में इन्होंने लिखी, और last but not least who are we the challenges to America's national identities. तो अब हम बात कर लेते हैं इनकी की नोशंस और थ्योरीज की। हम पढ़ेंगे modernization को, political development, political decay, gap hypothesis, clash of civilization और लास्ट में हम बात करेंगे democratization की। लेकिन इससे पहले कि हम एक एक करके इन थ्योरीज को पढ़ें, मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि इन्होंने डेवलपमेंट और modernization में किसी भी तरह का अंतर नहीं किया, क्योंकि इनका मानना था कि modernization की वजह से डेवलपमेंट खुद हो जाता है, इसीलिए हमें इन शब्दावली को अलग-अलग लेने की ज़रूरत नहीं है। तो अब बात कर लेते हैं political decay की। तो इन्होंने जो अपनी स्टडी की वो की डेवलपिंग कंट्रीज़ में और लेस डेवलप्ड कंट्रीज़ में। तो उन्हीं के संदर्भ में ये कहते हैं कि कभी-कभार इन देशों में modernization की होड़ की वजह से डिसऑर्डर स्थापित हो जाता है। और ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए है क्योंकि ये कहते हैं कि वहाँ पर जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है और सोशल चेंज है वो तो हो जाता है, लेकिन वहाँ की जो इंस्टीट्यूशंस है जो डेवलप्ड कंट्री से इन्होंने अडॉप्ट की है वो वहीं की वहीं रह जाती है, उनमें कोई चेंज नहीं हो पाता है, इसीलिए उसके बीच एक गैप उत्पन्न हो जाता है और उसी गैप की वजह से ये कहते हैं कि फिर वहाँ पे political decay होने लग जाता है। तो अब बात कर लेते हैं gap hypothesis की। तो gap hypothesis बेसिकली यही है कि जब डेवलपिंग कंट्रीज़ में सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट तो तेज़ी से होता है, इसमें परिवर्तन होता है, लेकिन इन्होंने जो इंस्टीट्यूशंस अडॉप्ट की है उसका तेज़ी से विकास नहीं हो पाता है, वही पिछड़ जाती है। तो ऐसी स्थिति को इन्होंने gap hypothesis कहा है। अब बात कर लेते हैं modernization की। तो ये कहते हैं कि modernization को हम चार आधारों पर पता लगा सकते हैं कि किस कंट्री में किस हद तक modernization हुआ है। ये कहते हैं psychological level, demography level, intellectual level, social and economic level. अगली हम बात कर लेते हैं political development की। ये कहते हैं कि political development को हम चार भागों में बांट सकते हैं और ये है adaptation, complexity, autonomy and coherence. Adaptation का मतलब होता है अनुकूलन, यानी कि हमारा जो समाज है दूसरे समाज जहाँ से हमने कुछ लिया है, कुछ इंस्टीट्यूशंस लिए हैं, उसके कितना अनुकूल है। कॉम्प्लेक्सिटी का मतलब होता है कि एक जो सोसाइटी होती है उसमें कितनी कॉम्प्लेक्सिटी है, कितनी जटिलता है, कितनी विविधता है। और ऑटोनॉमी का मतलब होता है स्वायत्त, कि किसी समाज में लोग कितने स्वायत्त है, कितनी उनको स्वायत्तता है। और कोहेरेंस का मतलब होता है संसक्तता, यानी कि जुटना, यानी कि वहाँ के लोग किस तरह से यूनाइट होते हैं, किस तरह से एक होते हैं।
अब बात कर लेते हैं clash of civilization की। तो clash of civilization का जो इन्होंने सिद्धांत दिया वो अपनी प्रमुख कृति the clash of civilizations and the remaking of world order में दिया, जो कि इन्होंने उन्नीस सौ छियानवे में लिखी। तो ये हिस्टोरिकल आइडिया इन्होंने इसी कृति में प्रोपाउंड किया और इसमें ये लिखते हैं कि जो फ्यूचर वॉर होंगे वो सिंपल वॉर नहीं होंगे, जैसे कि पहले हमने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर देखा, सेकंड वर्ल्ड वॉर देखा, बल्कि ये लोगों के जो कल्चर है या फिर रिलीजियस जो आइडेंटिटीज़ है उसके मध्य ही या उनमें टकराव होने को लेकर ही होंगे और ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में यही वॉर होने वाले हैं। और इन्होंने एक इंपॉर्टेंट कोटेशन दी जिसमें ये कहते हैं कि future wars would be fought not between countries but between cultures. तो ये कहते हैं कि जो विश्व में या विश्व में जो फ्यूचर में जो युद्ध होने वाले हैं वो कंट्रीज़ के मध्य नहीं होंगे, कल्चर के मध्य होंगे। और ये वाला पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से आपने याद रखना। और इन्होंने कहा कि ऐसी आठ civilizations होने वाली है जिनके मध्य 21वीं शताब्दी में clash of civilization होगा। कौन सी आठ है? तो ये आठ है ये, और द clash of civilization में ये आठ सिविलाइजेशन की बात करते हैं और ये है जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। हिंदुइज्म, सिनिक, सिनिक का मतलब होता है जो चाइनीज फंडामेंटलिज्म है, इस्लामिक ऑर्थोडॉक्स हो गया, ऑर्थोडॉक्स को बोलते हैं हम जो कम्युनिज्म जो विचारधारा है उससे related, western civilization, African civilization, Japanese, Latin American. तो ये आठ प्रकार की जो सिविलाइजेशन है, Huntington कहते हैं कि इन्हीं आठ सिविलाइजेशन के मध्य इक्कीसवीं शताब्दी में टकराव होने वाला है, युद्ध होने वाला है, संघर्ष होने वाला है और ये धार्मिक और सांस्कृतिक संघर्ष होने वाला है, ना कि उस तरह का संघर्ष है जो या उस तरह का युद्ध है जो हमने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर या फिर सेकंड वर्ल्ड वॉर में देखा। इसके अलावा आपको कुछ और बातें याद रखनी है, जैसे कि clash of civilization का जो जिक्र है, ऐसा नहीं है कि Huntington ने पहली बार किया, इससे पहले भी अल्बर्ट कैंपस ने 1946 में इस शब्दावली का प्रयोग किया था। वहीं जब अयोध्या डिस्प्यूट भारत में हुआ था तो उसके बाद गिरिलाल जैन ने भी 1988 में इस शब्दावली का प्रयोग किया था। लेकिन इससे भी इम्पोर्टेंट नोट जो आपको ध्यान में रखना है या इम्पोर्टेंट बात आपको ध्यान में रखनी है वो ये है कि बेसिल मैथ्यूज ने 1926 में अपनी एक प्रमुख कृति जिसका नाम है young Islam on track और study in the clash of civilization में पहली बार clash of civilization नामक थ्योरी को प्रतिपादित किया था।
तो अब हम बात कर लेते हैं democratization की। तो सबसे पहले हम यही समझ लेते हैं कि democratization क्या होता है। democratization एक ऐसी प्रक्रिया है या फिर प्रोसेस है जिसके द्वारा कोई भी पॉलिटिकल रिजिम मोर डेमोक्रेटिक बन जाता है, या फिर दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि democratization एक ऐसा प्रोसेस है जिसके द्वारा मिलिट्री रूल या फिर डेस्पोटिक रूल डेमोक्रेसी में पूरी तरह से तब्दील हो जाता है, बदल जाता है और डेमोक्रेटिक जो रूल्स होते हैं, नॉर्म्स होते हैं, वैल्यूज़ होती हैं, उनको अडॉप्ट कर लेता है। तो इसकी जो व्याख्या है, यानी कि democratization की जो व्याख्या Huntington ने दी, वो अपनी प्रमुख कृति the third wave democratization in the late twenty century में दी थी, जिसमें वे बात करते हैं three waves of democratization की। और ये आपको जो स्क्रीन पर दिखाई दे रही है यही three waves of democratization है। फर्स्ट वेव ऑफ democracy जो कि 1828 को शुरू हुई, 1926 तक रही। सेकंड वेव ऑफ democracy जो कि 1943 से शुरू हुई और उन्नीस सौ बासठ तक रही। और थर्ड वेव ऑफ democracy जो कि 1974 से शुरू हुई और अभी तक चल ही रही है। तो अब हम इनको एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं। फर्स्ट वेव ऑफ democracy, इसका जो ईरा रहा है वो नाइनटीन्थ सेंचुरी रहा है और ये 1828 को तब शुरू हुई थी जब यूएसए में जो वाइट मेल की मेजॉरिटी है इनको राइट टू सफरेज वहाँ पर दिया गया था। तब ही इस घटना से अमेरिका से ही फर्स्ट वेव ऑफ democracy शुरू हुई थी और अमेरिका में इसको जैक्सोनियन डेमोक्रेसी भी कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, इसको अच्छे से याद रखना। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि फर्स्ट वेव ऑफ democracy में बहुत हद तक या फिर बहुत कुछ देशों तक डेमोक्रेसी रीच्ड हुई, जैसे France, Britain, Canada, Australia, Italy, Argentina, Germany, Austria और ऑटोमन एम्पायर तक डेमोक्रेसी पहुंची। और इसमें नोट करने वाली बात यहाँ पे ये भी है कि 29 देशों में फर्स्ट वेव ऑफ democracy में डेमोक्रेसी पहुंची। और इससे भी इम्पोर्टेंट बात यह है कि 1922 से 1942 तक, अर्थात इन वर्षों के दौर में रिवर्स वेव ऑफ democracy की शुरू हुई। ऐसा इसलिए क्योंकि जर्मनी में नाजीवाद और इटली में फांसीवाद की शुरुआत हुई और वहाँ पर पूरी तरह से लोकतंत्र को ख़त्म कर दिया गया, लोकतंत्र को क्षति पहुंचाई गई और इसी दौर को प्रमुख विद्वानों ने रिवर्स वेव ऑफ democracy की संज्ञा दी। सेकंड वेव ऑफ democracy जो कि मिड ट्वेंटी सेंचुरी से शुरू हुई थी, अर्थात 1943 से ये शुरू हुई थी। और इस सेकंड वेव ऑफ democracy में Japan, West Germany, Australia, India, Nigeria, Malaysia, Pakistan, Philippines और वेनेजुएला जैसे अधिक देश डेमोक्रेटाइज्ड हो जाते हैं। और इस काल में भी हमें रिवर्स वेव ऑफ democracy की देखने को मिलती है, जो कि उन्नीस सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ बहत्तर।
के मध्य रही और ऐसा इसलिए है क्योंकि इस समय के दौरान भी मिलिट्री रूल स्थापित हो जाता है, ख़ास तौर पे जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं उनमें, और कम्युनिज्म भी कई कई कंट्रीज़ में स्थापित हो जाता है जहाँ पर कम्युनिस्ट पार्टी की प्रधानता स्थापित हो जाती है या फिर हेजेमनी स्थापित हो जाती है, जिसको कुछ विद्वानों ने रिवर्स वेव ऑफ डेमोक्रेसी की संज्ञा दी। अब बात कर लेते हैं थर्ड वेव ऑफ डेमोक्रेसी की, जो कि 1974 को शुरू हुई थी और ये तब शुरू हुई थी जब पुर्तगाल और लिस्बन में कार्नेशन रेवोल्यूशन शुरू हो जाती है। बेसिकली कार्नेशन रेवोल्यूशन लिस्बन में तब शुरू हुई थी जब वहाँ पर मिलिट्री रूल के विरुद्ध और डिक्टेटरशिप रूल के विरुद्ध लोगों ने क्रांति लाई और वहाँ पर डेमोक्रेटिक रूल को स्थापित करने का प्रयास किया था। और इसी कार्नेशन रेवोल्यूशन के द्वारा फिर ये जो democratization है वो काफ़ी तेज़ हुआ और लैटिन अमेरिका, एशिया पैसिफिक में 1980 के दशक में बहुत सारे देश डेमोक्रेटाइज्ड हुए, जिनके नाम हैं Philippines, South Korea, Taiwan, Thailand, Cambodia, Turkey, Poland, Hungary, Honduras और द मालदीव्स। तो बर्मा और मोरक्को में भी लिमिटेड डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स शुरू किए गए थे। हालांकि यहाँ पे नोट करने वाली बात यह है कि इस थर्ड वेव ऑफ डेमोक्रेसी में 60 से अधिक कंट्रीज़ डेमोक्रेटाइज्ड हुई और ये हुई यूरोप, लैटिन अमेरिका, एशिया और अफ्रीका, यानी कि चारों महाद्वीप में बहुत सारी कंट्रीज़ डेमोक्रेटाइज्ड हो जाती है। तो ये थी three waves of democracy. तो अब बात कर लेते हैं कि जो थर्ड वेव ऑफ democratization शुरू हुई थी उसके पीछे क्या-क्या कॉजेज रहे। तो इसमें पहला जो कारण था वो है decrease of legitimacy of authoritarian regime. तो जो अथॉरिटेरियन रिजीम थे वहाँ पे लोगों की जो लेजिटिमेसी है वो ख़त्म हो गई। क्यों? क्योंकि modernization भी डेवलपिंग कंट्रीज़ में आ रहा था, तो लोगों ने ये महसूस किया कि उनके लिए डेमोक्रेसी ही बहुत अच्छा शासन का रूप है और इसलिए उनके साथ जो है वो कॉम्पिटिटिव इलेक्शंस होने चाहिए, परमानेंट इलेक्शन होने चाहिए और इकोनॉमिक जो पुअर परफॉर्मेंस है उसको बढ़ोतरी देनी चाहिए। तो इस हिसाब से लगातार इलेक्शंस करवाने चाहिए और डेमोक्रेटिक जो वैल्यूज़ हैं उनको एस्टेब्लिश करना चाहिए। दूसरा इंपॉर्टेंट कारण रहा modernization and economic development of developing countries. तो समय समय के साथ साथ क्या हुआ कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनमें modernization शुरू हुआ, तो इसकी वजह से लोगों ने इकोनॉमिकल डेवलपमेंट की मांग की, modernization शुरू हो गया था, फिर अर्बनाइजेशन भी होने लगा, तो एजुकेशन का स्प्रेड भी होने लगा। तो इस तरह की जो सारी चीज़ें हैं इन्होंने रोल प्ले की और ऊपर से फिर जो मिडिल क्लास है ये भी राइज हो रही थी, तो उन्होंने भी डिमांड शुरू कर दी। अगला इंपॉर्टेंट कारण है role of new social movements in the 1970s। तो 1970s में पर्यावरण को लेके फार्मर के आंदोलन या फिर फेमिनिस्ट मूवमेंट शुरू होते हैं, राइट्स को लेके डिमांड शुरू होते हैं, जिनको बेसिकली या फिर सामूहिक रूप में न्यू सोशल मूवमेंट्स कहा जाता है। तो इनका भी काफ़ी प्रभाव रहा थर्ड वेव ऑफ democratization को लाने में। अगला एक इंपॉर्टेंट कारण है रीजनल कंटिजेंसी फैक्टर, जिसको कि स्नोबॉल इफेक्ट भी कहा जाता है। बेसिकली ये यूएस की डोमिनो थ्योरी है जिसने लोकतंत्र को विश्व में फैलाने में काफ़ी बड़ी मदद की, क्योंकि यूएसए ने हमेशा से ही जो साम्यवादी विचारधारा है उसको एक खतरे के रूप में देखा, तो उसको रोकने के लिए और डेमोक्रेसी को पूरे विश्व में फैलाने के लिए यूएसओ का यूएसए का प्रयास रहा, जिसको कि स्नोबॉल इफेक्ट भी कहा जाता है या फिर रीजनल कंटिजेंसी फैक्टर भी कहा जाता है। तो ये भी एक थर्ड वेव ऑफ democratization को लाने में महत्वपूर्ण कॉज रहा। अगला इंपॉर्टेंट कारण एक्सटर्नल फैक्टर्स है, यानी कि हम ये भी कह सकते हैं कि यूनाइटेड नेशंस और जो यूरोपियन यूनियन रहा है, इन्होंने जिस तरह से विश्व में डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को एस्टेब्लिश करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, इस वजह से भी थर्ड वेव ऑफ democratization शुरू हुआ था। अब बात कर लेते हैं कि कुछ विद्वान ये मान्यता रख रहे हैं कि 2010 में जो अरब स्प्रिंग शुरू हुई थी उससे फोर्थ वेव ऑफ democracy शुरू हुई थी। क्या ये सच है या झूठ है, इसकी तलाश में हम निकलते हैं या हम पता लगाने की कोशिश करते हैं क्या सच में फोर्थ वेव ऑफ democracy शुरू हुई थी। तो इसका जो इरा कुछ विद्वान मानते हैं, कुछ स्कॉलर्स मानते हैं, ये कहते हैं कि 2012 से ये शुरू हुई ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में, और ये कहते हैं कि ये अरब स्प्रिंग जब 2012 में संपन्न हुई तो वहाँ से ये शुरू हुई। अब अरब अरब स्प्रिंग क्या है, पहले इसको समझ लेते हैं। तो अरब वर्ल्ड जो है, यानी कि अरब कंट्रीज जो है, उनमें क्या हुआ कि 2010 के आसपास रेवोल्यूशन आई, और ये रेवोल्यूशन थी डेस्पोटिक रूल के खिलाफ, बेरोज़गारी के खिलाफ। तो वहाँ के लोगों ने रेवोल्यूशन लाई और ये बेसिकली ये ट्यूनीशिया से शुरू हुआ था, जिसमें लोगों ने राइट्स की डिमांड की, डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को एस्टेब्लिश करने की डिमांड की, हायर स्टैंडर्ड जो लिविंग के हैं उसको एस्टेब्लिश करने की डिमांड की। तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए ट्यूनीशिया से ये अरब स्प्रिंग शुरू होती है और इसी को सामूहिक रूप में अरब स्प्रिंग का नाम दिया गया था। तो ये बेसिकली जो अरब स्प्रिंग है ये बाद में ट्यूनीशिया, इजिप्ट, लीबिया और यमन सभी देशों में फैली, जिसको कि अरब स्प्रिंग कहा जाता है। और कुछ विद्वानों ने अरब स्प्रिंग को ही फोर्थ वेव ऑफ democracy की संज्ञा दी। तो ये एक बेसिकली आज भी डिबेट का मुद्दा बन गया है कि क्या वास्तव में फोर्थ वेव ऑफ जो डेमोक्रेसी है वो आई है कि नहीं आई है, क्योंकि कुछ विद्वान कहते हैं कि जी आई है, कुछ कहते हैं कि नहीं आई है। तो ये थी एक इम्पॉर्टेंट वीडियो। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी, बहुत कुछ आपने नया सीखा होगा। तो देखने के लिए दिल से धन्यवाद।